Hello friends, welcome to my tech star YouTube channel. Friends, इस video में हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में new document creat करना, उसके बाद उसको save करना, फिर सेव document को दोबारा से open करना और save एज ऑप्शन का यूज़ करना अच्छे से सीखेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं हम अपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को open कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अब हमारा MS word open हो गया है। अब हम यहाँ देख सकते हैं कि इसके बाद ये ग्रे लाइन है, इस ये ग्रे लाइन के नीचे वाला जो जितना भी एरिया है इसमें हम टैप नहीं कर सकते, ठीक है। इसी तरह से हम इधर भी ये ग्रे लाइन है राइट साइड में, इसके नीचे वाला जो एरिया है इसके अंदर में हम टैप नहीं कर सकते, क्योंकि ये क्या हो गया हमारा पेज का मार्जिन हो गया। जैसे हम कॉपी पे हमारे मार्जिन होता है, बिल्कुल इसमें भी मार्जिन होता है, ठीक है। ये जो कर्सर यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है ये हमारा एक्टिव एरिया है, यहीं से हम टैप करना स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर कुछ टाइप करके देखेंगे और एक document creat करेंगे। अब यहाँ पर हमने एक डमी टेक्स्ट document creat कर लिया है। अब मान लो इस document को हमको save करना है, तो अभी हम देखेंगे अभी इसका नाम क्या है, document 1, ठीक है। यानी कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जब भी हम कोई भी new document बनाएंगे तो उसका जो नेम होता है वो document 1, document 2, 3 इस तरह से बाय डिफॉल्ट होता है। उसके बाद उस फाइल को हम जिस नेम से save कर देते हैं उसी नेम से वो फाइल यहाँ पर शो होती है, ठीक है। तो अब इसको save करने के लिए या तो कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एस प्रेस करेंगे या फिर हम फाइल टैब में जाकर save पर क्लिक करेंगे। अब देखिए हमने क्लिक किया था save पर, लेकिन open क्या हुआ save एज। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब भी हम किसी new document को फर्स्ट टाइम save करते हैं तो save एज का ऑप्शन यूज करता है बाय डिफॉल्ट वर्ड, ठीक है। अब यहाँ पर वो सारी लोकेशंस खुलकर आ गई हैं जहाँ पर हम अपना document save कर सकते हैं। तो यानी कि अगर हमें वन ड्राइव में अपना document save करना हो, ठीक है, वन ड्राइव माइक्रोसॉफ्ट की क्लाउड सर्विस है, अगर इसमें हमारा साइन इन कर रखा है, अकाउंट है, तो हम इसमें जाके save कर सकते हैं। नहीं तो हम अपने दिस पीसी यानी कि अपने कंप्यूटर पर अगर माई कंप्यूटर या दिस पीसी में save करना हो तो हम इस पर जाके save कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट जब भी हम वर्ड का document save करते हैं पीसी में तो वो document के फोल्डर में जाके save होता है, ठीक है। लेकिन हमें इसके अलावा किसी और लोकेशन पर save करना है तो हम ब्राउज में जा सकते हैं। उसके बाद जिस ड्राइव या फोल्डर में हमको उसको save करना है, मान लो मैं यहाँ एच ड्राइव में save करता हूँ, तो मैं यहाँ गया, न्यू फोल्डर 4 में गया और मैं यहाँ पर save कर सकता हूँ। अब जब मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो देखो ये पूरा ब्लू हो गया, ठीक है, बैकग्राउंड इसका टेक्स्ट का ब्लू हो गया। अब मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पर, मैं इस अपने वर्ड के document को कोई नेम दे सकता हूँ, ठीक है। तो अगर आप कोई नेम नहीं दोगे ना तो बाय डिफॉल्ट आपके वर्ड के document की जो पहली लाइन होगी ना उसको ये क्या बना लेगा, उसी से ये उस document का नेम बना लेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको अपना नेम देना है तो आप बस इस पर क्लिक कीजिए सिंपली और जो भी इसको आप नेम देना है वो कीबोर्ड से टाइप कर दीजिए।
मैं इसका नेम टाइप कर दे रहा हूँ डेमो फाइल। ओके, उसके बाद कीबोर्ड से एंटर हिट कर दीजिए या फिर सेव पर क्लिक कर दीजिए। अब आप यहाँ अगर देख सकते हैं कि हमारे इस document का नेम चेंज हो चुका है, यहाँ डेमो फाइल हो चुका है। ठीक है, अब मान लो मैंने ये document creat कर लिया, अब मुझे इसे क्लोज करना है। तो क्लोज करने के लिए क्या करूँगा, कीबोर्ड में मैं कंट्रोल प्लस डब्ल्यू प्रेस करूँगा या फिर मैं फाइल में जाकर क्लोज पर क्लिक कर दूंगा। ठीक है, अब ये क्लोज हो चुका है हमारा document. ठीक है, अब मुझे कोई new document बनाना है, तो new document बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एन प्रेस करूँगा या फिर मैं फाइल टैब में जाकर न्यू पर क्लिक करूँगा और ब्लैंक document क्लिक करके एक new document creat कर लूँगा। अब देखो इस document में हमने एक डमी टेक्स्ट टाइप कर लिया है। अब अगर हमें इस document को क्लोज करना हो तो अगर हम यहाँ जाकर इसको डायरेक्ट क्लोज करेंगे बिना सेव किए हुए तो ये एक डायलॉग बॉक्स open हो जाएगा। ठीक है, अब हमको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलते हैं, सेव, डोंट सेव और कैंसिल। ठीक है, अगर हमको इस document को सेव करना है तो हम सेव पर क्लिक करके इसका नेम देके इसको सेव कर सकते हैं, और अगर सेव नहीं करना है, ठीक है, तो हम डोंट सेव कर सकते हैं, उसके बाद ये क्लोज हो जाएगा। और अगर हमको इसमें कुछ और काम आगे करना है तो हम कैंसिल करके इसको आगे इसमें जो भी काम करना है, जो टाइप करना है वो कर सकते हैं। मान लो अभी हम इसको डोंट सेव पे क्लिक कर देते हैं, तो देखो डोंट सेव पे क्लिक करते ही क्या हुआ, वो document सेव नहीं हुआ और पूरा का पूरा वर्ड क्लोज हो गया। ठीक है, अब मान लो इससे पहले जो document हमने सेव किया था वो हमको open करना है, तो open करने के लिए या तो हम डायरेक्ट जिस फोल्डर हमने उसको सेव किया था उस फोल्डर में जाकर open करेंगे या फिर हम वर्ड को दोबारा से open करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमको रिसेंट डॉक्यूमेंट्स में इससे पहले हमने जिन डॉक्यूमेंट्स पर काम किया वो हमको यहाँ पर दिख जाएंगे। ठीक है, तो ये यहाँ पर डेमो फाइल जो हमने पहले फोल्डर एच ड्राइव में और न्यू फोल्डर फोर में हमने सेव की थी वो हमको यहाँ दिख गया। ठीक है, लेकिन अगर इस रिसेंट लिस्ट में हमारा document का नेम नहीं आ रहा, हमारी फाइल का नेम नहीं आ रहा, तो हम क्या कर सकते हैं, उसको open करने के लिए open पे जाएंगे। ठीक है, और यहाँ जाकर अगर हमने दिस पीसी में सेव कर रखा हो तो दिस पीसी में document में जाकर हम उसको open कर सकते हैं। ठीक है, अगर वन ड्राइव पे सेव कर रखा हो तो वन ड्राइव पे जाकर डॉक्यूमेंट्स में जाकर open कर सकते हैं, या फिर ब्राउज में जाएंगे और जिस लोकेशन हमने सेव कर रखा होगा, मान लो हमने न्यू वॉल्यूम एच इस ड्राइव में सेव कर रखा था तो इस पे गए, न्यू फोल्डर फोर पे गए और ये हमारा इसको डेमो फाइल पे हमने क्लिक किया। ठीक है, और open पे क्लिक कर दिया और ये देखो हमारा जो document हमने पहले सेव किया था वो open हो गया। ठीक है, अब मान लो इस new document में हमने कुछ और न्यू टाइप कर लिया, ठीक है, या फिर इसकी एक कॉपी को हम अलग से सेव करना चाहते हैं किसी और लोकेशन पर। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अब हम save as का use करेंगे। ठीक है, तो हम फाइल में जाएंगे और save as पर क्लिक करेंगे। ठीक है, अब इसी document की अगर कोई दूसरी कॉपी है ना, किसी दूसरे नाम से अगर हमको सेव करनी है तो इसके लिए हम save as का use करते हैं। ठीक है, और जिस भी लोकेशन में हमको ये सेव करना हो वहां पर कर लेंगे। मान लो ब्राउज में गए और उसके बाद हम एच में गए, ठीक है, और न्यू फोल्डर फोर में गए। तो देखो अभी हमने ये इसको पहले डेमो फाइल के नेम से सेव किया था, अब हम इसको डेमो फाइल वन कर देते हैं, ओके, और इसको सेव कर देते हैं। तो देखो अब इस document का जो एक कॉपी है ना वो दूसरे नेम से सेव हो गई है, ठीक है। यानी कि हम, हमने ये सीखा कि जब भी हम save as ऑप्शन का यूज कब करते हैं, हम save as ऑप्शन का यूज तब करते हैं जब हमें किसी पर्टिकुलर document की कोई दूसरी कॉपी सेव करनी हो या फिर उसको हमें किसी और फॉर्मेट में सेव करना हो। जैसे हमको इसका पीडीएफ फॉर्मेट सेव करना है तो हम क्या करेंगे, फाइल में जाएंगे, save as पर क्लिक करेंगे और जिस लोकेशन पर हमको सेव करना है उस लोकेशन पर हम जाएंगे, ठीक है। और यहाँ से यहाँ जो लिखा हुआ है ना वर्ड document, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। अब मतलब इसका मुझे पीडीएफ वर्जन सेव करना है तो पीडीएफ वर्जन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है, और सेव कर देंगे। तो अब इस document की पीडीएफ कॉपी सेव हो जाएगी। ये आप देख सकते हो, ये पीडीएफ कॉपी जो सेव हुई थी ये यहाँ पर open होकर आ गई। तो इस video हमने जाना कि किसी document को वर्ड में कैसे creat करते हैं, new document को, फिर उसको क्लोज कैसे करते हैं, फिर उसी document को open कैसे करते हैं और save as ऑप्शन का हम कैसे use करते हैं। तो इस video में इतना ही, अगले video में फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। तो
तो दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो आप इस video को लाइक करें। साथ ही अगर आप हमसे लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।